Hello everyone, welcome back to channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं स्पेशल snacks, जो कि आप आराम से महीने भर इसे स्टोर कर सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही फटाफट भी बन जाता है और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो इस diwali इसे बनाना बनता है, तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे एक बाउल लिया है, इसमें मैंने डाला है मैदा और इस मैदे को मैंने छान के लिया है। ये एक कप मैदा हम बाउल में डाल देंगे और अभी इसी के साथ इसमें हम डालेंगे हाफ़ कप मैदा और। तो यहाँ पे टोटल मैंने डेढ़ कप मैदे का यूज़ किया है। आप कोई भी घर का कटोरी कप सेट कर लीजिए। अब यहाँ पे एक चम्मच हम डालेंगे ajwain, ये बड़ी चम्मच से मैंने लिया है और इसे हाथों से क्रश करके डालेंगे। इससे क्या होता है, टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा आता है और ये डाइजेशन में भी काफ़ी हेल्पफुल होती है, तो इसे ज़रूर डालिएगा। अब इसी के साथ इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो यहाँ पे ये छोटी चम्मच से मैंने वन एंड हाफ डाला है और नमक इसमें ज़्यादा बिल्कुल मत डालिएगा। अब यहाँ पे मैंने oil लिया है वन फोर्थ कप और इस oil को गर्म करके ठंडा करके लिया है। अगर आप इस तरीके से डालेंगे तो आपकी जो mathri है ना वो काफ़ी खस्ता बनेगी और इसे डालने से बहुत ही बढ़िया सी mathri तैयार होती है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों से इस तरीके से मसलते हुए, ताकि ना ये इस तरीके का लड्डू बनने लगे। तो ये इसका मतलब है कि मोयन बहुत बढ़िया पड़ा है। अब इसमें ठंडा पानी का यूज़ करना है। ठंडे पानी से हमें इसका dough रेडी करना है और इसका dough ना टाइट होना चाहिए, सॉफ्ट नहीं होना चाहिए। dough रेडी हो चुका है। अब इसे हम कवर करके पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं और आप dough भी देख सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है बट ये सॉफ्ट भी नहीं है, क्योंकि अगर आप ये सॉफ्ट लगाएंगे ना तो आपकी जो मठरियाँ हैं वो सौगी सी बनेंगी। अब यहाँ पे इसको मैंने दो पार्ट में कर लिया और चकले पे डाला है थोड़ा सा सूखा मैदा और इसे हम बेल लेंगे इस तरीके से। बहुत ही आसानी से ये बेल के तैयार हो जाता है। अब इसके ऊपर लगाएंगे oil. ये oil भी गर्म करके ठंडा करके ही लिया हुआ है। तो जब आप ghee का यूज़ नहीं करना चाहते तो oil का यूज़ कीजिए, बहुत बढ़िया रिजल्ट आएगा। और हल्का सा मैदा डस्ट करके हम इसे फोल्ड कर देंगे। फिर से इसके ऊपर वही oil का ब्रश लगाएंगे और इसके ऊपर हल्का सा मैदा फिर से हम लगाएंगे। तो इससे क्या होगा ना, mathri में लेयर आएगी। तो जितनी भी आपको लेयर चाहिए उस हिसाब से आप इसको बेलिए और फिर से यही प्रोसेस कीजिए। तो यहाँ पे देखिए, इसे मैंने पराठे का शेप दिया है। अब यहाँ पे इसे मैंने बेल लिया है। अब ये मैंने लिया है कुकर का जो कैप होता है ना, कुकर के ऊपर सीटी होती है, उसमें उसमें एक कैप लगी होती है, टोपी, वो मैंने ले रखा है यहाँ पे। तो बिना किसी कटर के आप इसके इसे कितना बढ़िया शेप दे सकते हैं देखिए। तो यहाँ पे मैं इसे काजू का शेप दे रही हूँ और ये बहुत ही देखने में सुंदर लगता है। तो इसी तरीके से मैंने सारा तैयार कर लिया है। अब दूसरी रोटी भी मैंने बेल ली है और इसकी जो साइड्स है ना, इसे हम नाइफ़ की हेल्प से कट करके निकाल देंगे। तो इसे आप फेंकिए मत, उसी मैदे में आप इसे फिर से डाल दीजिए, क्योंकि अभी हम और भी डिज़ाइन बनाने वाले हैं। अब इसकी हम पतली पतली सी स्ट्रिप्स कट कर लेंगे। तो चाहे तो आप पहले निशान लगा लीजिए स्केल लेके, या फिर आप अंदाजे से मेरी तरह इस तरीके से कट कर सकते हैं। तो ये देखिए सारे ही कट हो चुके हैं। अब यहाँ पे तीन स्ट्रिप्स को हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे ये ले लिया मैंने। अब इसे हम सीधा रखेंगे थाली के ऊपर और यहाँ पर एक पानी की उंगली से हल्का सा इसको हम लगाएंगे और प्रेस कर देंगे। और सेकंड पोर्शन पे भी वही काम करेंगे, पानी वाली उंगली लगाएंगे और चिपका देंगे। तो यहाँ पे तीनों जो स्ट्रिप्स हैं वो अच्छे से चिपक चुकी हैं। अब इसकी हम बनाएंगे चोटी। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से एक के बाद एक इसके ऊपर ऐसे आप डालते जाएंगे और ये नीचे वाला उठा के फिर से ऊपर वाला इसके नीचे डालेंगे तो इस तरीके से आपकी चोटी तैयार हो जाएगी। और जो एक्स्ट्रा है यहाँ पे हम इसे कट करेंगे, लेकिन उससे पहले पानी लगा के आपको इसे चिपका देना। तो इन तीनों स्टेप्स को नीचे भी आपको इसी तरीके से चिपकाना है। मैंने चिपका दिया। अब साइड्स के जो हैं वो हम कट कर लेंगे एक्स्ट्रा। इसी तरीके से सारे तैयार कर लेते हैं। अब यहाँ पे तीसरी डिज़ाइन मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो देखिए मैंने किस तरीके से स्ट्रिप्स को रखा हुआ है। अब यहाँ पे हल्का सा पानी लगाएंगे और इसे हल्का सा प्रेस करना है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे ना तो ये oil में जाते ही खुल जाएगी। अब यहाँ पर भी हाफ इंच की दूरी पे पानी लगाया है और फिर से दूसरी स्ट्रिप्स को इसके ऊपर हल्का सा प्रेस करके चिपका देना है। फिर से यहाँ पे हाफ हाफ इंच का हमको डिस्टेंस देना है और दूसरी स्ट्रिप्स को भी इसके ऊपर चिपका देना है। तो ये हम बना रहे हैं मैट के डिज़ाइन की जो है mathri. और यहाँ पर ये देखिए ये तो तैयार हो गया। अब साथ में दूसरा भी आपको दिखा देती हूँ, अगर आपको समझ आए तो ठीक है, नहीं तो बता रही हूँ आगे। तो हाफ इंच की दूरी पे ये दोनों स्ट्रिप्स भी हमने हमने लगा दिया है। तो यहाँ पे ये देखिए इस तरीके से पानी लगाना है आपको। जहाँ भी आपको इसे चिपकाना है पानी ज़रूर हल्का सा लगाइएगा, नहीं तो ये चिपकेगा नहीं और फिर oil में जाते ही ये खुल जाएगा, तो सारी मेहनत हमारी ख़राब हो जाएगी। तो ये वाला छोड़ देते हैं, पहले मैं आपको एक ही कट करके दिखाती हूँ। तो जो एक स्ट्रिप्स हमने लगाई थी उससे हाफ इंच की दूरी पे दूसरी भी मैंने पानी लगाकर चिपका दी है। अब लेंगे एक नाइफ़ और नाइफ़ की हेल्प से देखिए मैंने थोड़ा सा छोड़ के कट कर लिया है। हल्का हल्का सा आपको छोड़ना है, हल्की हल्की सी दूरी रखनी है इसके अंदर। और यहाँ पे देखिए नाइफ़ से इसे मैंने कट कर लिया और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ निकाल के। तो ये देखिए ये कितनी बढ़िया बन के तैयार हो गई है। सेम प्रोसेस से हम ऐसे ही सारी बनाकर तैयार कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए ये मैंने सारी डिज़ाइंस बनाकर तैयार कर ली हैं। अब यहाँ पे oil में मैंने इसे डाल दिया, कैमरा नहीं ऑन कर पाई थी। oil बहुत ज़्यादा गर्म मत लीजिएगा, हल्का गर्म लीजिएगा, मीडियम हॉट oil होना चाहिए। और यहाँ पर ये जब हम इसे फ्राई करते हैं ना तो उस समय में फ्लेम को आपको मीडियम पे ही रखना है, लो फ्लेम पे मत कीजिएगा नहीं तो oil पी लेगा, और हाई फ्लेम पे मत कीजिएगा नहीं तो बड़े बाहर से तो कलर आ जाएगा बट ये खस्ता नहीं बनेगा। अब ये बिल्कुल गरम गरम है, इसमें अभी हमें डालने हैं कुछ मसाले। तो यहाँ पे सब सबसे पहले हाफ चम्मच ज़ीरा पाउडर डालना है, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर है, और हाफ चम्मच हमें डालना है चाट मसाला। इससे डालने से ना बहुत ही चटपटा सा इसका टेस्ट आता है और हमें थोड़ा सा इसमें तीखापन चाहिए तो उसके लिए यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर का यूज़ हम करेंगे। और अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है, गरम मसाला, काला नमक और भुना जीरा पाउडर का भी यूज़ आप कर सकते हैं। अब इसे हम गरम गरम में ही अच्छे से मिक्स कर देंगे हल्के हाथों से, तो इसका जो टेस्ट है ना वो काफ़ी अच्छा आएगा। और अगर आपको कलर चाहिए रेड तो आप लाल काश्मीरी मिर्च का यूज़ कर सकते हैं।
अब ये तैयार हो चुका है। अब चलते हैं दूसरा फ्राई करने के लिए बैच जो हमने बनाकर रखा है। तो इसे भी हमने डाल दिया और इसे तुरंत डाल के टच बिल्कुल मत कीजिएगा, नहीं तो ये खुल जाएगा। जब ये हल्का सा कलर चेंज करे तो आप इसे स्पून और नाइफ़ की हेल्प से पलट दीजिए और फ्लेम मीडियम ही रखिए, फ्लेम हाई बिल्कुल मत कीजिएगा। तो मीडियम फ्लेम पे जब आप इसे फ्राई करेंगे तो ये बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होगी। तो ये देखिए सारे ही मैंने फ्राई करके तैयार कर लिए हैं और ये बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुए। आप इसे एक महीने तक आराम से स्टोर कर सकते हैं और दिवाली आने वाली है तो दिवाली पे इसे बनाना तो बनता है, ज़रूर बनाइएगा, ट्राई कीजिएगा, आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो फिर मिलते हैं किसी ऐसी ही नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you for watching, bye bye.